वेलकम स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम आपको प्रैक्टिस सेट नंबर 2.2 ये सॉल्व करके बताएंगे, तो ध्यान से देखिए हमारा वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आपको एक एडवाइस देते हैं कि अगर आपने हमारे पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप हमारे पिछले वीडियोस आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। इससे पहले की एक्सरसाइज और इस प्रैक्टिस सेट नंबर 2.2 के जिसमें हमने factorization method बताया है उसको आप देख लेंगे तो एक्सरसाइज आपको बहुत ही अच्छी तरह समझ में आएगी। अब क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर थ्री ये आपके लिए हम दिए हैं, को मैं क्वेश्चन नंबर फोर बताता हूँ। देखिए बहुत ही सिंपल है, अगर आप पिछले वीडियोस हमारे देख लेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा और इस वीडियो में भी हम आपको एक्सप्लेन करेंगे अच्छी तरह से। तो ये जो इक्वेशन है five m square is equal to twenty two m plus fifteen, इसको हम पहले लिख लेंगे five m square is equal to twenty two m plus fifteen के इसको आप सब में पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में लाएं। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है student, a x square plus b x plus c is equal to zero. तो अब इस इक्वेशन को मैं क्या करता हूँ, स्टैंडर्ड फॉर्म में लाता हूँ। तो फाइव एम स्क्वायर यानी कि एम स्क्वायर वाला टर्म ट्वेंटी टू एम को जब इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा minus twenty two m plus fifteen को इक्वल टू साइन के जब इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा minus fifteen is equal to zero. अब ये हमारी स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गई है। अब आपको क्या करना है, फिफ्टीन को फाइव से मल्टीप्लाई कर देना है। तो हम क्या करेंगे, ये माइनस फिफ्टीन को फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको मिल जाएगा minus seventy five. Fifteen five ज़ा सेवेंटी फाइव और यहाँ पर माइनस साइन है माइनस सेवेंटी फाइव। अब माइनस सेवेंटी फाइव के आपको दो फैक्टर्स मालूम करने हैं। कंडीशन आपको मालूम है कि अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस सेवेंटी फाइव मिलना चाहिए और अगर हम उनका एडिशन करेंगे या सब्ट्रैक्शन करेंगे तो आपको मिलना चाहिए माइनस ट्वेंटी टू। तो अब देखिए सेवेंटी फाइव के जो फैक्टर्स हैं वो हो सकते हैं ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री और हमें माइनस ट्वेंटी टू लाना है, इस वजह से हम क्या करेंगे ट्वेंटी फाइव को माइनस साइन लगा देंगे। अब देखेंगे कंडीशन फुलफिल होती है या नहीं। पहली कंडीशन क्या है, माइनस ट्वेंटी फाइव को आपको थ्री से मल्टीप्लाई करना है तो आपको मिल गया माइनस सेवेंटी फाइव। ओके स्टूडेंट, और दूसरी कंडीशन क्या है, minus twenty five plus three करते हैं तो आपको मिल जाएगा मिडल टर्म का कोफिशिएंट माइनस ट्वेंटी टू। इसका मतलब ये वाले फैक्टर्स हमारे करेक्ट हैं। अब इन फैक्टर्स को हम क्या करेंगे, माइनस ट्वेंटी टू की जगह लिख देंगे। तो सब में पहले five m square as it is लिखना है, उसके बाद माइनस फिफ्टीन भी एज इट इज लिखना है और माइनस ट्वेंटी टू की जगह आपको रख देना है minus twenty five m plus three m. अब देखिए minus twenty five m plus three m minus twenty two m ही रहेगा। अब जोड़ियां लगा देंगे हम, इसकी जोड़ी इसके साथ होगी, थ्री एम की जोड़ी माइनस फिफ्टीन के साथ होगी। अब कॉमन लेंगे हम, फाइव और ट्वेंटी फाइव के अंदर फाइव कॉमन आ जाएगा क्योंकि फाइव के टेबल में ट्वेंटी फाइव आता है। एम स्क्वायर और एम के अंदर एम कॉमन आ जाएगा। तो अब ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा, यहाँ से फाइव एम अगर कॉमन आ गया तो यहाँ से बच गया एम और माइनस का माइनस फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव यानी कि यहाँ पर फाइव और एम तो हमने कॉमन ले लिया है तो यहाँ पर एम माइनस फाइव। अब plus three m minus fifteen के अंदर हम कॉमन निकालेंगे प्लस थ्री क्योंकि थ्री के टेबल में फिफ्टीन आ गया। अब यहाँ से क्या बचा, यहाँ से बच गया बच्चों एम और ये माइनस का माइनस थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, यानी कि यहाँ पर five is equal to zero. हम आपको बार बार बता रहे हैं कि इस ब्रैकेट के अंदर जो आएगा इस ब्रैकेट में भी वही आएगा, m minus five, m minus five. अब m माइनस फाइव को हम फिर से कॉमन निकालेंगे, m माइनस फाइव। अब यहाँ से बच गया है प्लस फाइव एम और यहाँ से बच गया है प्लस थ्री, तो यहाँ पर दूसरे ब्रैकेट में हम लिख देंगे five m plus three is equal to zero. तो मैं इस स्टेप को फिर से लिखता हूँ यहाँ पर, तो ये हो जाएगा बच्चों m minus five is equal to zero और five m plus three is equal to zero. इसको फर्दर सॉल्व करेंगे, then m is equal to five और फाइव एम, अब प्लस थ्री को जब इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा minus three, then m is equal to minus three upon five. Okay, this is the solution of this equation. तो फाइनल आंसर लिखना मत भूलो, तो आप लिखेंगे five comma minus three by five are the roots of given quadratic equation. मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, आप फुल फॉर्म लिखेंगे quadratic equation का। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। अब देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है। Question number five is two x square minus two x plus one by two is equal to zero. अब आपको क्या करना है, देखिए इसको सिंपल करना है। सिंपल किस तरीके से करेंगे, यहाँ पर वन बाई टू है तो हम क्या करेंगे, वन बाई टू का जो डिनोमिनेटर का टू है इसको हम यहाँ से निकाल देंगे, यहाँ से इसको हटा देंगे। इसको हटाने के लिए क्या करना है आपको, इस इक्वेशन को आपको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ओके स्टूडेंट, तो हम लिखेंगे multiply both the sides by two. Okay, दोनों भी साइड्स को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा two into two x square minus two into two x plus two into one by two is equal to two into zero. अब देखिए ये टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू कैंसिल हो गया। अब क्या बच गया, टू टू ज़ा four x square minus two two ज़ा four x plus one is equal to two को अगर जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल गया जीरो। अब आपको हमने बताया था कि इस कांस्टेंट टर्म को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा four into one that is equal to four. अब फोर के दो ऐसे फैक्टर्स निकालेंगे हम कि अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर मिलेगा और अगर हम उनका एडिशन या सब्ट्रैक्शन करेंगे तो वो मिल जाएगा माइनस फोर। तो ये हो जाएंगे टू टू ज़ा फोर कर लेंगे हम, लेकिन टू टू ज़ा फोर करने पर प्लस फोर तो मिल रहा है, लेकिन हमें अगर इनका एडिशन करेंगे तो माइनस फोर मिलना चाहिए। इस वजह से मैं इसको माइनस और माइनस साइन लगा देता हूँ। तो फैक्टर्स हो जाएंगे माइनस टू और माइनस टू। तो अब इसको आप लिखेंगे इस तरीके से four x square as it is लिखेंगे plus one as it is लिखेंगे is equal to का जीरो। अब देखिए माइनस फोर एक्स की जगह आपको रखना है minus two x minus two x. अब जोड़ियां बना लेंगे, फोर एक्स स्क्वायर की जोड़ी माइनस टू एक्स के साथ और ये माइनस टू एक्स की जोड़ी प्लस वन के साथ। अब इसमें हम देखेंगे क्या कॉमन लेंगे, फोर और टू के अंदर आप टू कॉमन ले सकते हैं क्योंकि टू के टेबल में फोर है। एक्स स्क्वायर और एक्स में से आप एक्स कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर क्या बचेगा, टू टू ज़ा फोर, इस वजह से टू ज़ा लिखता हूँ मैं। एक्स स्क्वायर में से एक्स कॉमन ले लिए तो एक्स, और यहाँ से चूंकि टू एक्स कॉमन चले गया तो माइनस वन बचेगा। अब देखिए माइनस टू एक्स और प्लस वन में से कुछ भी कॉमन नहीं लिया जा सकता है, इस वजह से हम यहाँ पर कॉमन ले लेंगे वन, लेकिन हम कॉमन लेंगे माइनस वन क्योंकि अगली ब्रैकेट में माइनस साइन होना है हमारे को, टू एक्स माइनस वन, तो यहाँ पर बच जाएगा टू एक्स का टू एक्स प्लस और माइनस माइनस होता है, minus one is equal to zero. अब देखिए टू एक्स माइनस वन यहाँ पर भी है, टू एक्स माइनस वन यहाँ पर भी है। Again we will take two x minus one common, then two x minus one, और यहाँ से क्या बच गया बच्चों, टू एक्स बच गया, और यहाँ से बच गया है minus one is equal to zero. अब इसको हम फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा two x minus one is equal to zero और two x minus one is equal to zero. इसको मैं लिख लेता हूँ two x minus one is equal to zero और two x minus one is equal to zero. अब ये हो जाएगा two x is equal to minus one जब इधर चलेगा तो वो हो गया plus one, then x is equal to one by इधर की भी इक्वेशन सेम सॉल्व कर लेंगे हम, two x is equal to minus one जब इधर गया प्लस वन और x is equal to one upon two. तो आप यहाँ पर लिखेंगे one upon two comma one upon two are the roots of given quadratic equation. Understood student, समझ में आ गया आपके। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करेंगे स्टूडेंट। तो सब में पहले क्वेश्चन नंबर सिक्स मैं लिख लेता हूँ, six x minus two by x is equal to one. इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म में लाएंगे तो ये हो जाएगा six x minus two by x, अब प्लस वन को हम इधर लेकर आ जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन। ये जो x जो डिनोमिनेटर में आपको नजर आ रहा है, आपको इस x को हटाना है, ठीक है। तो अब हम जो मेथड आपको बताए हैं कि अगर इस x को आपको हटाना है तो इस इक्वेशन को आपको x से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम लिखेंगे multiply both the side by x। तो अब क्या करेंगे आप, x को सिक्स एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस x को टू बाई एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस x को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, is equal to is equal to zero का जीरो। ओके स्टूडेंट, x को जब सिक्स एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा सिक्स एक्स स्क्वायर, ये x वन ज़ा एक्स, एक्स वन ज़ा एक्स, ये कैंसिल हो गया, यहाँ पर बच गया माइनस टू, और माइनस एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा minus x is equal to zero. अब इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लाएंगे तो ये हो जाएगा six x square minus x minus two is equal to zero. अब आपको मेथड मालूम है, इस सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करना है, तो मैं सिक्स को टू से मल्टीप्लाई करता हूँ, सिक्स को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा माइनस ट्वेल्व। अब माइनस ट्वेल्व के आपको फैक्टर्स मालूम करने हैं। अब देखिए माइनस ट्वेल्व के आपको फैक्टर्स मिल सकते हैं, माइनस ट्वेल्व के फैक्टर्स आप सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व भी ले सकते हैं और आप माइनस ट्वेल्व के फैक्टर्स ले सकते हैं, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व भी ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व लेंगे तो क्या हो जाएगा, आपको सिक्स में से अगर टू माइनस करेंगे तो आपको मिलना चाहिए वन मिलना चाहिए, आपको वन नहीं मिलता है। अब देखिए फोर में से थ्री अगर आप माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा वन, लेकिन हमें माइनस वन होना चाहिए, इस वजह से हम इसको माइनस साइन लगाएंगे तो फैक्टर्स हो जाएंगे माइनस फोर एंड थ्री। तो अब आपको क्या करना है, six x square as it is लिखना है, माइनस टू भी एज इट इज लिखना है और माइनस वन एक्स की जगह पर आप लिखना है minus four x plus Three x is equal to zero. अब आपको यहाँ पर पेयर्स बनाने हैं। पहला पेयर रहेगा six square minus four x का और दूसरा पेयर रहेगा थ्री एक्स माइनस। अब इसमें हम कॉमन देखेंगे, कॉमन क्या रहेगा देखिए सिक्स और फोर के अंदर आप देखेंगे कि टू ऐसा टेबल है जिसके अंदर सिक्स भी आता है फोर भी आता है, तो इस वजह से मैं टू कॉमन निकालूंगा इसमें से। एक्स स्क्वायर और एक्स में से आपको एक्स को कॉमन निकालना पड़ेगा। अब देखिए टू के टेबल में जो सिक्स आएगा टू थ्री ज़ा सिक्स, तो यहाँ पर थ्री, एक्स स्क्वायर में से एक्स कॉमन निकल गया तो ये है हो गया एक्स माइनस टू के टेबल में फोर आएगा टू टू ज़ा फोर पर, इस वजह से यहाँ पर माइनस। अब देखिए यहाँ पर plus three x minus two के अंदर कुछ भी कॉमन नहीं है, इस वजह से हम प्लस वन कॉमन निकालेंगे तो दूसरे ब्रैकेट में भी बच जाएगा three x minus two is equal to zero. अब देखिए थ्री एक्स माइनस टू यहाँ पर भी है, थ्री एक्स माइनस टू यहाँ पर भी है, एक मरतबा फिर कॉमन नहीं लेंगे थ्री एक्स माइनस टू, अब यहाँ से बच जाएगा टू एक्स और यहाँ से बच जाएगा plus one is equal to zero. तो हमें क्या मिल गया student, three x minus two और two x plus one is equal to zero. तो इसको हम इस तरह लिखेंगे three x minus two is equal to zero और two x plus one is equal to zero. Then ये हो जाएगा three x minus two will become plus two, then x is equal to two by three. और अब इधर वाले इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, टू एक्स प्लस वन को जब इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन और x is equal to minus one by two. तो वो रूट्स आपको मिल गए two by three and minus one by two. तो अब फाइनल आंसर लिखेंगे two by three and minus one by two are the roots of given quadratic equation. We hope that you have understood this solution. अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे जो कि एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है। तो question is root two x square plus seven x plus five root two. तो आप समय पहले क्या करेंगे, रूट टू को फाइव रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे। तो मैं करूंगा root two multiply by plus five root two, तो ये हो जाएगा रूट टू को जब रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा टू ही, तो ये हो जाएगा फाइव इंटू टू, ये मिल गया आपको टेन। अब देखिए स्टूडेंट टेन के फैक्टर्स हमें निकालना है, ऐसे फैक्टर्स निकालना है अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें टेन मिलना चाहिए और उनका एडिशन या सब्ट्रैक्शन करें तो सेवन मिलना चाहिए। तो वो फैक्टर्स होने चाहिए फाइव और टू, फाइव टू ज़ा टेन। देखिए फाइव को टू से मल्टीप्लाई करें तो टेन मिल रहा है, फाइव प्लस टू करें तो आपको मिल रहा है मिडल टर्म सेवन। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ वो फैक्टर्स हैं रूट टू एक्स स्क्वायर, ये हो गया फाइव एक्स और ये हो गया टू एक्स। अब देखिए यहाँ पर x जब कॉमन निकल गया तो यहाँ से बचेगा रूट टू एक्स और यहाँ से बच जाएगा प्लस फाइव, ठीक है। और यहाँ पर अगर रूट टू कॉमन निकालेंगे तो यहाँ से क्या बचेगा रूट टू एक्स और यहाँ से बच जाएगा प्लस फाइव। अब इसमें से थोड़ा सा कॉमन निकालना मैं आपको बताता हूँ। टू एक्स प्लस फाइव में से आप रूट टू कैसे कॉमन निकाला आपने, तो इतनी वाली स्टेप मैं लिख रहा हूँ, ये वाले स्टेप। तो ये है two x plus five root two. अब इसमें से हम क्या करेंगे, टू को आप लिख सकते हैं root two into root two, x का x plus five root two. अब रूट टू यहाँ पर भी है, रूट टू यहाँ पर भी है, तो रूट टू कॉमन निकाल दिए तो यहाँ से बचेगा root two x plus five. उसी तरह हमने लिख दिया root two x plus five. अब देखिए root two x plus five फिर से हम कॉमन निकालेंगे तो ये हो गया root two x plus five और दूसरे ब्रैकेट में बच जाएगा x plus root two, x plus root two. इसका मतलब ये हो गया कि root two x plus five is equal to zero और x plus root two is equal to zero, then x is equal to what. अब थोड़ा सा इसको यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे। Root two x plus five is equal to zero को सॉल्व करो बच्चों, root two x plus five is equal to zero, then root two x is equal to what, plus five इधर आ गया, ये हो गया minus five, then x is equal to minus five upon root two. तो x is equal to हम लिख देंगे minus five upon root two. जो फाइनल आंसर लिखेंगे minus five upon root two and minus root two are the roots of given quadratic equation. We hope that you have understood the solution of this question also.